Hello everyone, welcome to O2IAS Academy. मेरा नाम है कृतिका और आज मैं आपको himachal pradesh के current affairs करवाने वाली हूँ। प्रीलिम्स मेंस दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप नए हैं तो मैं हर एक पंद्रह दिन में हिमाचल के current affairs करवाती हूँ। इंपॉर्टेंट अवार्ड्स हैं, कोई नई वैरायटी आई है, कुछ भी है, मेंस के लिए भी साइबर क्राइम, ड्रग मैनर्स, वो सारी चीज़ें मैं करवाती हूँ। आगे बढ़ने से पहले अगर आप नए हो प्रिपरेशन में, कोई डाउट्स रहते हैं तो आप हमें कांटेक्ट भी कर सकते हो, हमें फॉलो भी कर सकते हो, ताकि जो बहुत सारा एजुकेशनल कंटेंट हम डालते हैं उसको आप देख सको। हमारी Mobile Application भी डाउनलोड कर सकते हैं नए बैचेस के लिए। उसके अलावा इसकी एक अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, इसको आप चेकआउट कर सकते हैं। And do not forget to subscribe. शुरू करते हैं हम अपनी पहली न्यूज के साथ में। कुफरी भास्कर जो है वो गर्म इलाकों में लगाए जा सकते हैं। अब himachal pradesh में ना हमारे पास में एक बड़ी स्पेशल चीज है जिसका नाम है सेंट्रल पोटैटो रिसर्च INSTITUTE. इसी के लिए बहुत सारी वैरायटी है आलूओं की जिनके आगे कुफरी लगाया जाता है। कुफरी जामुनिया, कुफरी भास्कर, कुफरी चिप्सोना, ऐसे करके। तो हमने एक नई वैरायटी जो है यहाँ पर निकाली है जिसको कुफरी भास्कर कहते हैं। अब जो आलू है, जैसा आप जानते हो कि हम ऐसे हमारे पास अलग-अलग क्लाइमेटिक जोन्स हैं, पंद्रह, पंद्रह भी मैं ज्यादा बोल रही हूँ, बीस से पच्चीस डिग्री के बीच में आलू जो है अच्छे लगते हैं और उनकी यील्ड बहुत अच्छी होती है। लेकिन उससे ज्यादा टेम्परेचर में या तो वो उनकी क्वालिटी बहुत खराब होती है या तो होते ही नहीं है। लेकिन ये जो नई वैरायटी है इससे क्या होगा कि इससे हम लोग गर्म इलाकों में भी इसको लगा सकते हैं। अब यहाँ पर ना इसको कवर करने के दो तरीके हैं। एक तो आ गया आपका प्रीलिम्स वाला सेक्शन जहां पे आप याद कर लेते हो कि कुफरी भास्कर है, गर्म इलाकों में लगाया जा सकता है और ये टेम्परेच, हाई टेम्परेचर्स को यहाँ पर सह सकता है। दूसरा आता है हम कर क्या रहे हैं यहाँ पर, हम कर रहे हैं क्लाइमेट रेजिलियंस की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं। क्लाइमेट रेजिलियंस का मतलब क्या है कि जैसे अगर हम रेनफॉल की बात करते हैं, अगर आप पिछले कुछ वक्त में देखो तो बारिश का कोई सिर पैर है नहीं, जब या तो बहुत ज़्यादा बरस जाता है या तो बरसता ही नहीं है, ऊपर नीचे पैटर्न्स चल रहे हैं। अगर स्नोफॉल देखते हैं तो उसके कोई पैटर्न्स नहीं है। तो क्लाइमेट चेंज बहुत ज़्यादा है। इसी के चलते हुए हमें इस तरीके की वैरायटीज़ की बहुत ज़रूरत है जो कि किसी भी टेम्परेचर्स में लग सके, जिनमें पानी की कमी कम हो, कोई भी ब्लाइट जैसे रहते हैं आपके कितने भी डिजीज लगते हैं प्लांट्स में वो ना लगे। तो सेम चीज़ हम लोग यहाँ पर अचीव करना चाहते हैं कुफरी भास्कर के साथ में कि हीट टॉलरेंट है, नीचे सब ट्रॉपिकल्स में भी अब हम लोग लगा सकते हैं और अच्छी यील्ड है, स्टोरेज कैपेसिटी जो है वो भी अच्छी है, काफ़ी दिन तक स्टोर किया जा सकता है। एंड अगेन जो एनवायरनमेंट में चेंजेस आ रहे हैं उनको हम ऐसी वैरायटीज़ के साथ में टैकल कर सकते हैं। अच्छा खासा रोल इसमें यहाँ पर इन्हीं का है, अच्छा खासा क्या इन्हीं का है, central potato research institute of Shimla. Shimla में कहाँ पर यह है? कुफरी में। कुफरी में है। ये बहुत सारी वैरायटीज के ऊपर काम करते रहते हैं, इसीलिए आलू की जितनी भी वैरायटी है उसके आगे कुफरी लगता है। तो अगर क्वेश्चन भी पूछा जाए कि कोई भी इनमें से वैरायटी जिसके आगे कुफरी लगा हुआ है तो वो एक आलू की वैरायटी है। ठीक है जी।
ये खुद आप पढ़ सकते हैं, यहाँ पे मैंने वही डिटेल्ड बातें की हैं कि क्या-क्या हम रिसर्च किस चीज़ के ऊपर फोकस कर रहे हैं, कैसे आगे बढ़ेंगे इसमें। इसमें एक और वेराइटी है, एक और न्यूज़ है, कुफरी चिप्सोना 5। अब ये जो चिप्सोना है 1 2 3 4 थी, अभी हमने इसमें से फिफ्थ वाला जो है वो निकाला है। इसकी यील्ड बहुत अच्छी है और पोटैटो चिप्स के लिए बहुत अच्छा है। तो इससे क्या होगा, जितनी भी प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज हैं वहां पर क्वालिटी और यील्ड ही उनको चाहिए होता है, तो उनको फायदा होगा और जो फार्मर्स हैं वो भी इसको इजीली लगा सकते हैं ऊना, कांगड़ा और सिरमौर में। तो ये आपका कुफरी चिप्सोना, चिप्सोना 5 इनफैक्ट क्या क्या है इसके फीचर। अगेन 90 से 100 दिन में ये एकदम तैयार हो जाता है, फिर हाई यील्डिंग वेराइटी है और बहुत सारे इसके बेनिफिट्स हैं जिससे कि फार्मर्स को यहाँ पर फायदा होगा। और जो हम टेम्परेचर रिजीलियंस या फिर क्लाइमेट रिजीलियंस की बात करते हैं ये उसमें भी आता है। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग आगे अगली न्यूज की तरफ। ये है ड्रैगन फ्रूट के बारे में। ड्रैगन फ्रूट जिसको कमलम भी कहते हैं, खूबसूरत, अ, सा ये फ्रूट है, मैंने तो कभी नहीं खाया पर ऑर्नामेंटल है और बहुत महंगा बिकता है। अ, ये आपका 250 से 500 पर केजी यहाँ पर बेचा जाता है। फार्मर्स को बहुत सारा फायदा हो सकता है। यहाँ पे इसको हम लोग शिवा प्रोजेक्ट के अंदर लाए हैं। तो क्या है ये एचपी शिवा प्रोजेक्ट, बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसको हम लोग देखते हैं कि नहीं आगे नहीं लिखा है कुछ नहीं मैंने, तो ऐसे ही मैं आपको आसान भाषा में समझा देती हूँ कि ये हमारा himachal pradesh है। himachal pradesh में बहुत सारे क्लाइमेटिक जोन्स पड़ते हैं। हम 4 एग्रो क्लाइमेटिक जोन्स पढ़ते हैं कि सब ट्रॉपिकल है, मिड हिल्स है, टेम्परेट वेट है और टेम्परेट ड्राई है। अब क्या है इसमें जो एचपी शिवा है ये बोलता है कि हम सब ट्रॉपिक्स में जैसे कांगड़ा, ऊना, बिलासपुर, सोलन, सिरमौर, ये जो नीचे वाले एरिया है ना, यहाँ पे हम फ्रूट्स नहीं लगाते और यहाँ पे बहुत सारे फ्रूट्स लगा सकते हैं हम लोग, specially citrus fruits. Citrus fruits कौन से हो गए? माल्टा, ऑरेंज, अ, गुआवा, अमरूद है, जापानी फल हो गया, अनार है और फिर आपका ये ड्रैगन फ्रूट। तो ये सारी चीजें हम लोग लगा सकते हैं। हम सिर्फ एप्पल के ऊपर डिपेंडेंट क्यों हैं? 82% जो है वो फ्रूट प्रोडक्शन का एप्पल है। अगर एक साल एप्पल नहीं लगे तो जो हमारी इनकम है वो डिक्रीज कर जाती है हॉर्टिकल्चर में। तो बोलते हैं सब ट्रॉपिक्स में जितने भी, अ, आपके 7 डिस्ट्रिक्ट्स में ये है, वहां पर हम लोग ये सारी चीजें उगाएंगे। और 2025 से, 2025 से 28 तक आते आते हम लोगों ने आपका 6000 हेक्टेयर, अ, सिर्फ शिवालिक्स में फ्रूट्स के अंडर लेकर आना है। तो ये एचपी शिवा प्रोजेक्ट इसी की बात करता है। और क्या याद रखना होता है कि इसको जो फंड करने वाला है वो है एशियन डेवलपमेंट बैंक। इसके ऊपर मेंस में भी क्वेश्चन आते हैं, प्रीलिम्स में भी आपको ये पता होना चाहिए। हिमा-, एचपी शिवा जो कि आपका है himachal pradesh sub tropical horticulture irrigation and value addition project. ये आसान भाषा में है कि हम ये प्रोस्पेरिटी लेकर आएंगे नीचे शिवालिक्स वाले एरिया में कि यहाँ के लोग जो हैं वो भी अच्छी खासी इनकम यहाँ पर जनरेट कर सकें और हॉर्टिकल्चर स्पेसिफिकली कर सकें।
नेक्स्ट आगे बढ़ जाते हैं, हम लोग एप्पल की बात कर रहे थे, एप्पल आ, आ गया आगे जी, यूनिवर्सल कार्टन। यूनिवर्सल कार्टन क्या होता है? अब ये जो है पेटियां यहाँ पर है एप्पल की बिकती थी पहले, तो इसमें लोग जो है अपने हिसाब से बेच देते थे कि जो 20 किलो की भी बेच देंगे और 30 किलो की भी बेच देंगे। अब जो 20 और 30 किलो है इनका जो प्राइस है वो भी डिफरेंट डिफरेंट अपने हिसाब से रख लेंगे। अब जो जिनके कम होते हैं एप्पल उनको घाटा हो जाता था। तो 2023 में ये आया कि एक यूनिवर्सल कार्टन होना चाहिए कि ये आपका यूनिवर्सल है, इसमें आप 20 से 21 किलो तक के एप्पल्स डाल सकते हैं, यही जो है वो बिकेगा। अब इससे क्या हो जाता है, इसे स्टैंडर्डाइज हो जाता है कि हमें पता है कि वो कितने का बिक रहा है यहाँ पे, कि वो 3 से 5 हजार का बिक रहा है और जो 30 किलो वाला कार्टन है वो 2500 से 3000 का बिक रहा है। तो उससे स्टैंडर्डाइजेशन एक इस जो एप्पल का बेचना है उसमें आ जाती है, ठीक है। बाकी अगर हम लोग बात करें तो कौन लेकर आया था, तो हिमा शिमला वाली साइड अगर हम लोग बात करते हैं तो रॉयल एप्पल्स जो हैं वो 1916 में सैमुअल स्टोक्स यहाँ पर लेकर आए थे, जिनको बाद में हम सत्यानंद स्टोक्स के नाम से भी जानते हैं। उन्होंने ही स्टेट की इकोनॉमी में एप्पल को इंट्रोड्यूस किया था। नेक्स्ट न्यूज आगे हम लोग आ जाते हैं जी दो नई वेराइटीज के बारे में। अभी एलाइड के पेपर में देखा होगा आपने, पूछा था वहां पे कि ट्राउट क्या होता है, तो ट्राउट क्या थी? ट्राउट एक मछली थी। वैसे ही करके ये नाम जैसे याद कर लेने हैं बस के ए एच आर जयंती रोहू और अमृत काटला, ये दो चीजें क्या हैं? ये फिश की वेराइटीज हैं। अभी हम लोगों ने जो भुवनेश्वर है उनके साथ में उड़ीसा में एक एमओयू साइन किया, तो उन्होंने हमें दो नई वेराइटीज फिशेस की यहाँ पर दी हैं। इसे बोलते जो आपकी ग्रोथ है वो ज़्यादा होगी, हिमाचल में जो फिशरीज इंडस्ट्री है वो और ज़्यादा ग्रो करेगी, तो इसके लिए ये दो नाम है। अगेन बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं है याद करने को, एक तो भुवनेश्वर याद कर लेना है कि उड़ीसा से लेकर आए हैं, दूसरी चीज़ याद रखनी है ये दो नाम रोहू और अमृत काटला, ये क्या है? ये फिश की वेराइटीज हैं। इतने से डायरेक्ट प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट आ गए हम लोग क्रूज एंड शिकारा, गोविंद सागर लेक में ये शुरू किया गया है। छोटी शुरुआत है, धीरे धीरे बढ़ेगी। हम लोग ये टूरिज्म के लिए कर रहे हैं बेसिकली। आसान भाषा में बताऊं, टूरिज्म वाला एक लेक्चर लगाना है मेरा, सब कुछ क्लियर हो जाएगा कि हम अलग अलग तरीके का टूरिज्म करते हैं। अभी हम लोग वाटर टूरिज्म की तरफ या फिर लेक टूरिज्म की तरफ बढ़ रहे हैं, जहां पे हमने गोविंद सागर लेक में ये लेकर आए और फिर ये वाला जो है क्रूज भी लेकर आए। कहाँ से लेकर आए हैं? तो ये कोची केरला से लेकर आए हैं हम लोग, और धीरे धीरे की वाटर स्पोर्ट्स भी शुरू करेंगे, क्रूज भी होगा, आसपास के जो लोग हैं उनको एम्प्लॉयमेंट भी मिलेगी। अगर टूरिज्म वाला लेक्चर लगाओगे तो डिटेल में हमें, मैं अक्सर बताती हूँ कि जब किसी भी जगह टूरिज्म आता है ना तो वो वहां की जगह जो है वो फ्लरिश करती है। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे कि हाँ डैमेज जो है वो भी होता है, लेकिन फ्लरिश भी करती है, आसपास के लोगों को रोजगार मिलता है।
तो forward and backward linkages. Same चीज बिलासपुर में भी करने की कोशिश कर रहे हैं कि इस तरीके की एक्टिविटी से क्या होगा, टूरिज्म वहां पर आएगा और धीरे धीरे करके वाटर स्पोर्ट्स वगैरह वो सारी चीजें भी यहाँ पर हम शुरू करेंगे। ये आपकी मैगजीन में डालती हूँ मैं सारी की सारी चीजें, तो पढ़नी है ये, जब भी मंथ के एंड में आपके Telegram के ऊपर ये मैगजीन आ जाती है। नेक्स्ट आ गए हम लोग ड्रग एडिक्शन के ऊपर, ड्रग मैनेस के ऊपर, नशा मुक्ति केंद्र। अब ये अगेन ये आपका मेंस का टॉपिक है, अलग से स्पेसिफाई किया गया है कि सरकार क्या करती है, क्या सरकार को करना चाहिए, वो सारी चीजें। इस तरीके की न्यूज़ बहुत सारी आती रहती है। ऐसे टॉपिक्स को हमें एक ही बार में कवर करना होता है। क्या कवर करते हैं हम लोग कि himachal pradesh में सबसे पहले कैसे हालात हैं राइट now, present कैसा है, जिसमें आप बहुत सारी रिपोर्ट्स को कोट कर सकते हैं जो हमें पता भी है, लेकिन वहां पे रिपोर्ट्स को कोट करना होता है कि ये वाली रिपोर्ट जो है मैग्नीट्यूड ऑफ सब्सटेंस यूज, ये वाली रिपोर्ट ये कह रही है, ये वाली रिपोर्ट ये कह रही है कि himachal pradesh में बहुत खराब हालात। अब जब भी आप इस टॉपिक के भी बारे में सोचते हैं या लिखते हैं या पढ़ते हैं तो इसको सिर्फ एक पर्सपेक्टिव से नहीं देखना है कि आपने गांव, आपके गांव में बहुत बुरे हाल है तो आपने वो ठीक करने हैं। इसको बड़े लेवल पे हम लोग देखते हैं कि अब क्या करती है सरकार, किसी चीज को इलीगल कर देती है। एक दो अप्रोचेज रहती है ना, उसमें से एक अप्रोच होती है कि इलीगल कर दो, लेकिन बहुत सारी इलीगल चीजें फिर भी यूज होती हैं। हेरोइन का यूज जो है himachal pradesh में, चिट्टा हीरोइन ही होता है गेस, उसका होता है, है ना। और बहुत सारी ऐसी ड्राई स्टेट्स हैं जहां पर शराब बिल्कुल मिलती है। तो क्या होता है कि ये एक तरीका है, दूसरा तरीका है अवेयरनेस वाला, लोगों में अवेयरनेस लाना। तो यहाँ पर जो सरकारें हैं या फिर जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो एक बैलेंस ढूंढता है दोनों के बीच में कि हमने एक बैलेंस लेकर आना है, कर्ब भी करना है, जो सप्लाई है उसको भी कर्ब करना है और लोगों को इससे दूर भी करना है। अगेन इसका मैंने डिटेल लेक्चर किया हुआ है क्योंकि ये मुझे टॉपिक जो है वो काफ़ी ज़्यादा ऐसे अवेयरनेस वाला लगता है, बच्चों की चिंता भी होती है, बहुत सारे लाइक हालात जो है वो हिमाचल में ख़राब हैं, तो इसको एक बार डिटेल में ज़रूर पढ़िएगा, मेंस वाली प्लेलिस्ट में पढ़ा हुआ है, नहीं तो जब मैं पढ़ाती हूँ मैं उस वक्त भी पढ़ाती हूँ। इसमें ज़्यादा फोकस हमें क्या करना होता है, सॉल्यूशंस पे करना होता है कि हिमाचल की जो सरकार है वो इसमें क्या कर रही है और क्या-क्या करना चाहिए। इसमें आप केस स्टडीज पढ़ सकते हो, स्विट्जरलैंड की केस स्टडी बहुत अच्छी है क्योंकि एक टाइम के बाद क्या होता है, बहुत सारी बीमारियां, स्पेशली बद्दी बरोटी वाला नालागढ़ में अगर हम लोग देखते हैं तो वो गंदी सिरिंजेस यूज करते हैं एक दूसरे के साथ में, तो बहुत सारी बीमारियां जो है वो यहाँ पर होती हैं, एचआईवी से लेके आगे पता नहीं क्या क्या। तो वो क्या होगा, वो सरकार के लिए एक और बड़ा चैलेंज बन के आएगा जब वो हेल्थ सेक्टर पे पड़ेगा। हमारी यंग जनरेशन तो चली गई लेकिन हेल्थ सेक्टर के ऊपर बर्डन भी पड़ा, तो इसी के लिए, इसके लिए किस किस तरीके की अप्रोचेस जो है वो यूज की जाती हैं वो हम लोग इसमें बात करते हैं। नशा मुक्ति अभियान या नशा मुक्ति हिमाचल अभियान जो है वो यहाँ पर शुरू किया गया है, धीरे धीरे इसके ऊपर काम करेंगे।
नेक्स्ट आ गए हम लोग, himachal pradesh पहला स्टेट बना है पूरे भारत का जहां पर अगर आप नकली शराब या फिर जो आपकी कहीं से चुराई हुई शराब वो पकड़ बेचते हुए पकड़े जाते हैं तो आपकी जो प्रॉपर्टी है जहां पर आप नकली शराब बना भी रहे हैं तो इलीगल शराब बना रहे हैं उसको कॉन्फिस्केट किया जाएगा। और उसके अलावा यहाँ पर ये नॉन बेलेबल है, छः महीने ये छः महीने की जेल सेंटेंस है और पचास हजार रुपए का फाइन है। तो ये हिमाचल पहला इसमें स्टेट बना है। होता क्या क्या है, ये जो नकली शराब होती है उसमें मिथाइल अल्कोहल होती है और वो जो है शराब तो कोई भी अच्छी नहीं होती पर ये ज़्यादा ख़राब होती है। एस ये आपका अल्कोहल जो है वो डाउन क्वालिटी का, अब डाउन ग्रेडेड क्वालिटी का रहता है, जिसकी वजह से लोग, बहुत सारे लोग जो है मर जाते हैं, बीमार हो जाते हैं। इलीगल जो है आपके पास में लाइसेंस नहीं है, तो इस तरीके से इसको हम लोग कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं प्रॉपरली। ये आपका बड़ा इंपॉर्टेंट यहाँ पर रह जाता है कि नॉन बेलेबल है, आपकी जहाँ पर प्रॉपर्टी में अगर बनाया जा रहा है तो वो प्रॉपर्टी जो है यहाँ पर कॉन्फिस्केट की जा सकती है, सरकार उसको यहाँ पर उसके ऊपर कब्जा कर सकती है, और जो फाइन लगेंगे वो तो फिर बाद में है ही। तो ये आपकी न्यूज़ है। नेक्स्ट न्यूज़ है हमारी cyber crime spreading in the state. तो ये एक डेटा आया है आपका साइबर क्राइम डेटा 2022, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं ये डेटा, इनको कोट करना होता है कि पूरे भारत में अगर हम बात करते हैं देयर वर टोटल 64907 केसेस, इसमें से 77 केसेस जो हैं वो himachal pradesh के थे। वैसे भी अगर हम साइबर क्राइम की बात करते हैं तो हिमाचल जो है राइज कर रहा है उसमें काफी ज्यादा, बहुत सारे स्कैम आपने रिसेंटली सुने होंगे और स्कैमर्स जो हैं वो भी नए नए आइडियाज के साथ में आते हैं, तो बड़े सारे केसेस हमें देखने को मिलते हैं। पहले नंबर पर तो हमें पता है कौन होगा, तेलंगाना है, फिर कर्नाटका, उत्तर प्रदेश एंड महाराष्ट्र। तो यहाँ पर हमने बहुत सारी केस स्टडीज आप पढ़ सकते हो कि कैसे ये काम करते हैं। साइबर क्राइम जो है बड़ी छोटी एज में बच्चों को जो है इन्वॉल्व कर दिया जाता है, आपने मूवीज भी इसके ऊपर देखी होंगी। फिर हिमाचल की अगर हम बात करते हैं स्पेसिफिक 28 जो 77 केसेस हैं उसमें से 28 केसेस फ्रॉड के थे, sexual exploitation, defamation and extortion. तो बहुत सारे यहाँ पर चैलेंजेस अगेन आते हैं। साइबर क्राइम जो है ये इसके ऊपर हिमाचल काफी ज्यादा काम करता है। अब जैसे न्यूज में जो भी रहता है, जैसे ये आया कि हिमाचल पहला साइबर डेटा सेंटर बनाना चाहता है, तो ये बहुत अच्छा एक पॉइंट है अगर आप अपने आंसर में लिख सकते हो तो। क्यों, क्या कर रहे हैं हम बेसिकली, हमारे पास में बहुत सारी चीजें तो ऑलरेडी हैं, साइबर क्राइम पुलिस स्टेशन जो है अलग से बनाए हुए हैं, एक डेटा सेंटर भी बनाना चाहते हैं कि हम कितनी कंप्लेंट्स आती हैं, कितनी उसमें से रिकवरी होती है। जैसे अभी अगर हम लोग बात करें तो पहले जो है तीन परसेंट रिकवरी रेट था जितने भी साइबर फ्रॉड्स होते थे, साइबर क्राइम्स होते थे, अभी जो है वो ग्यारह परसेंट हो चुका है बढ़ के। तो himachal pradesh अगेन पहला बना है साइबर सेंटर बनाने वाला। कहाँ पर ये बनेगा तो शिमला में बनेगा। शिमला में भी जब ये बन जाएगा एग्जैक्ट इसकी लोकेशन हम लोग बाद में देखेंगे। इस तरीके के क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहते हैं।
नेक्स्ट आ जाते हैं हम लोग जी हाइड्रो पावर कैपेसिटी में himachal pradesh को अवार्ड यहाँ पर दिया गया है। तो ये है आपका, अ, जो है highest achieving state in overall hydro power capacity, यानी कि हम लोग बहुत सारी इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पर जनरेट कर रहे हैं। इसमें बहुत कुछ याद करने के लिए नहीं है, ऐसे स्किप भी कर सकते हो अगर आप करना चाहते हो, बट अगेन थोड़ा सा हमें आइडिया हो कि, अ, किस चीज़ में हम लोग अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, जैसे हाइड्रो पावर कैपेसिटी में वी आर गोइंग गुड। तो आज के लिए बस इतना ही था। आई होप आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। आप मुझे फॉलो भी कर सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट हैंडल्स के ऊपर, and if you need any kind of help तो नंबर यहाँ पर है। Thank you for watching and I wish you all the very best.